Hello traders and welcome to the studio members. Hero MotoCorp को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड आज का जो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आज के दिन हम डिस्कस करने वाले हैं। एक ट्रेड करने की प्रॉपर स्ट्रेटजी, ट्रेड करने का एक सिस्टम, वो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, जिसमें कि वॉल्यूम का एक मेजर रोल क्या होता है वो होगा, प्राइस का मेजर रोल क्या होता है वो होगा, डेली टाइम फ्रेम पर लेवल्स कैसे निकालते हैं, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ आज की वीडियो में क्लियर होने वाली है। एंड अभी जस्ट वीडियो स्टार्ट करने से पहले लोअर टाइम फ्रेम पर ही फाइव मिनट पर ही गैप हो गया, एक कैंडल बनी जिसने कि गैप अप ओपनिंग दे दी। एंड अभी देखिएगा जब गैप अप ओपनिंग होती तो फिर प्राइस नीचे आता है एंड जो भी गैप होता है उसको फिल करने की कोशिश करता है। तो काफ़ी अच्छा मूव हीरो मोटोकॉर्प के अंदर भी चल रहा है। एंड अभी तो हम फिलहाल नहीं निकलेंगे एंड वेट करेंगे। अभी ये ट्रेड अपना हीरो मोटोकॉर्प पर चल रहा है एंड लोअर और हायर दोनों ही टाइम फ्रेम्स के ऊपर अभी हम इसे डिस्कस करेंगे।
अपसाइड के लिए।
एंड एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जस्ट लाइक पोजिशनिंग, कि कैंडल्स की पोजिशनिंग से हम लोग कैसे एक स्टॉक के एनालिसिस कर सकते हैं, प्रॉपर रीडिंग कैसे करेंगे। लेवल्स तो निकालना एक बात होती है, लेवल्स निकालने के बाद में अब हम उसकी पोजिशनिंग, उसकी रीडिंग किस तरह से करते हैं ताकि ये पता चले कि अगर ये स्टॉक ट्रेडेबल है या फिर ये ट्रेडेबल नहीं है, ये चीज़ें क्लियर हो जाएं। कई बार ऐसा होता है कि स्टॉक एक्चुअली ट्रेडेबल है ही नहीं, फिर भी हम उसको ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। ऐसे स्टॉक में आप पूरे दिन फंसे रहोगे, या फिर जब आप अपनी एंट्री लेते हो तो वो भी ज़बरदस्ती की एंट्री होती, या तो वो स्टॉक साइड वे हो जाएगा या तो फिर स्टॉप लॉस चला जाएगा। तो इन सारे टॉपिक्स के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे आज के दिन। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। सो थैंक्स, स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बार अपनी ट्रेड बुक ओपन करके देख लेते हैं हमारी क्वांटिटीज कितनी है एंड कितने पर हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सो, यहाँ से अपनी पहले हम ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ओके, सो हीरो मोटोकॉर्प के अंदर 279 क्वांटिटी के साथ में हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया है एंड अभी का जो प्रॉफिट करीब 11,000 के अराउंड का चल रहा है। अच्छा, उम्मीद है भी कि जो 11,000 का प्रॉफिट है हमारा ये भी और इंक्रीज़ होगा, करीब 18 या 19,000 के अराउंड जाएगा, क्योंकि मूव्स अच्छे हैं। स्पार्क अभी जो हम देख रहे हैं स्टॉक के अंदर, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम पर जो ब्रेकआउट में भी आगे चल करके आप देखो कि कौन से ब्रेकआउट्स के ऊपर हम बात करूँ, क्यों इतने कॉन्फिडेंस के साथ अभी भी हम इसको होल्ड करें। देखिए 30,000 का हो गया, बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी है, ये बहुत अच्छा हमें लग रहा है हीरो मोटोकॉर्प के अंदर आज मूव होने वाला है। सिर्फ हीरो मोटोकॉर्प के अंदर ही नहीं, ऑटो सेक्टर के जितने भी स्टॉक्स हैं ना, आज ये पूरी तरह से बुलिश रहने वाला है, पूरी तरह से बुलिश रहने वाला है।
अब
आपने देखा होगा पचपन सौ चौंसठ रुपये पर हमने अपनी एंट्री ली है, तो पचपन सौ चौंसठ रुपये पर लोअर टाइम फ्रेम पर हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशन थे एंड डेली टाइम फ्रेम पर भी जो हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन था वो भी उसी जगह पर था। इस वजह से जो हमारी एंट्री वो पचपन सौ, पचपन सौ चौंसठ रुपये के आसपास हमने अपनी एंट्री ली। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम पर प्राइस एंड वॉल्यूम के कॉम्बिनेशंस के साथ में अपने लेवल्स निकालने की प्रैक्टिस करेंगे।
एंड हीरो मोटोकॉर्प के अलावा भी कुछ स्टॉक्स और हम लेंगे एग्जाम्पल के लिए। अब इसको नीचे आने देते हैं क्योंकि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर एक गैप क्रिएट हो गया था, तो बहुत केसेस में गैप सेम डे तो फिल हो जाता है, लेकिन बहुत सारे केसेस में फिल नहीं होता। लेकिन वो स्टॉक्स कैश सेगमेंट में होते हैं जो कि कम वोलेटाइल होते हैं या जिनमें बहुत कम वॉल्यूम्स आते हैं, अदरवाइज़ अच्छे स्टॉक्स हैं तो उसमें गैप अगर हमारा फिल हुआ, ये हमारी ऑब्जर्वेशन है, अगर गैप बनता है तो वो फिल हो जाता है, उसी समय वो फिल हो जाता है। ये चीज़ इसलिए ज़रूरी है जानना क्योंकि जब ये गैप बने और गैप के बाद में अचानक से प्राइस नीचे आने लगे तो घबरा के निकलना नहीं कि अरे ये तो ऊपर चला गया था और वापस से देखो नीचे आने लगा, क्या करें, निकल जाए। ज़्यादातर लोग एग्जिट हो जाते हैं, ज़्यादातर लोग एग्जिट होते हैं। अब प्राइस देखो इतने ऊपर की तरफ गया, अब इतनी बड़ी विक बनने का क्या रीज़न है, प्रॉफिट बुकिंग। अब उनको लग जाता है कि प्राइस ने इतना बड़ा मूव कर दिया, अब ये क्या ही ऊपर जाएगा। प्रॉफिट बुकिंग होती है तो फिर प्राइस धीरे धीरे करके नीचे की तरफ आने लगता है एंड यहाँ पर ये गैप वो फिल हो ही जाता है क्योंकि यही हमारा एक सपोर्ट एरिया होता है। और अभी देखिएगा कि प्राइस का जो डे हाई है, ये वाला जो हाई है, यहाँ से प्राइस फिर से हमारा अपसाइड की तरफ जाएगा एंड एंड होते होते ये डे हाई को भी ब्रेक करेगा ऊपर की तरफ। ऐसी एक्सपेक्टेशन है मेरी और ये होना चाहिए। सो अभी देखते हैं क्या होगा इसके अंदर लोअर टाइम फ्रेम पर। अब बात करते हैं पूरे सिस्टम पर, हीरो मोटोकॉर्प को हमने ट्रेड कैसे किया, डे टाइम फ्रेम पर क्या सिस्टम देख करके ट्रेड किया। एक चीज़ हम फिर से आपसे कह रहे हैं, आज जो भी पॉइंट्स हम आपको बताएंगे इसको थोड़ा सा सीरियस नोट में लीजिएगा। अगर आपके पास कुछ जहाँ पर आप अपने सिस्टम्स राइट डाउन करते हो तो वहाँ पर इसे नोट ज़रूर कीजिएगा, बहुत ज़रूरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें हम क्लास में डिस्कस करते हैं, उतना तो डीप में नहीं क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा समय चाहिए, लेकिन फिर भी मोटा मोटा ये स्ट्रेटजी हम आपके सामने करने की कोशिश करेंगे। तो इसको प्रैक्टिस करो, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, बहुत हैवी क्वांटिटीज़ में मत जाना, जितनी हो सके उतनी कम क्वांटिटी के साथ में काम करना। बस जो स्टॉप लॉस लगाना वो स्टॉप लॉस कोशिश करना लास्ट तक प्रोटेक्ट रहे आपका, इतना सा काम को स्टार्ट करते हैं। देखिए जैसे हीरो मोटोकॉर्प है, अब ये मूव हो गया ऊपर की तरफ, ये नीचे चला गया, ये सब छोड़ दीजिए। सिर्फ हम लोग अभी जो फोकस करेंगे कि प्राइस में अगर हमने एंट्री ली है तो हमारी रीडिंग्स क्या है, किस बेस पर हमने अपनी एंट्री ली। ऐसा तो नहीं कि बस मन हुआ हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, ये ऊपर जाएगा, हमें लगा कि ऊपर जाएगा तो हमने ट्रेड कर दिया। तो एक प्रॉपर जो अपनी एनालिसिस रही, एक प्रोफेशनलिज्म के साथ उसको समझने की कोशिश करें। टेक्निकल एनालिसिस में एक टर्म होता है which is called four golden inside bar. ये ट्रेडिंग का एक मेथड होता है जिसमें हम लोग कुछ कैंडल्स, स्पेसिफिक कैंडल्स का वेट कर, इनसाइड बार्स का वेट करेंगे एंड उस इनसाइड बार में हम लोग ज़्यादातर ब्रेक इनसाइड ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं which is called four golden inside bar trading method. बहुत सिंपल है, समझने में आसान है, ट्रेड करने में भी आसान है, लेकिन ट्रेड करने में यह आसान तभी बनेगा जब इसकी जी जान लगा करके प्रैक्टिस कर दोगे। विदाउट प्रैक्टिस कुछ नहीं कर पाओगे।
छोटे से छोटा भी सिस्टम होगा जो कि आपको किसी से दिया गया है। टोटल इसके अंदर हम लोग तीन कैंडल्स लेते हैं, एक ये कैंडल, दो और ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, वो बहुत ध्यान से समझना है इसको। जैसे कि तीन कैंडल्स हमारी बनी, अब इन तीन कैंडल्स की खास बात ये होगी कि जो हमारी मेन कैंडल होती है ये बड़ी वाली, हमने इसका हाई मार्क कर लिया एंड फर्स्ट वाली कैंडल का हमने हाई मार्क कर लिया। अब जो तीन कैंडल बनेगी हमारी आगे, ये मिला करके तीन कैंडल्स होती हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये टोटल तीन कैंडल बन गई। अब हमें फोर्थ डे इसको ट्रेड करना होता है। अगर हमें फोर्थ डे ट्रेड करना है तो कुछ स्पेसिफिक, अ, सिग्नेचर्स होते हैं जो ये स्टॉक कोशिश करता है देने की, उसको पकड़िए। जैसे कि सबसे ज़रूरी बात होती है वॉल्यूम्स की। अब इस ड्राइंग को देखिए, फर्स्ट कैंडल होती है हमारी बेस कैंडल। बेस कैंडल के अंदर हमें वेट करना होता है दो कैंडल्स का। बेस कैंडल को मिला करके ये बनती है हमारी सेकंड कैंडल और ये बनती है थर्ड कैंडल। मतलब बेस कैंडल को मिला करके टोटल होनी चाहिए हमारे पास तीन कैंडल्स। ये प्राइस का स्ट्रक्चर है। दो कैंडल्स जो हमारी बेस कैंडल के अंदर फॉर्म होंगी उनके हाइज एंड लोज हमारी बेस कैंडल के हाइज एंड लोज के अंदर होने चाहिए। अब आता है वॉल्यूम का कॉन्सेप्ट। बेस कैंडल की वॉल्यूम कम रहेगी। इसके बाद में अगर सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो जाते हैं, वेल एंड गुड। हो सकता है सेकंड वाली कैंडल के वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ना हो। अब हमें चाहिए थर्ड वाली कैंडल की वॉल्यूम के ब्रेकआउट। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट एक्चुअली होते हैं क्या, इसको समझिए। जैसे कि एक कोई भी कैंडल जिसकी वॉल्यूम्स हंड्रेड है, नेक्स्ट कैंडल के अंदर वॉल्यूम्स आ जाती है हंड्रेड एंड फाइव, तो ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। हंड्रेड एंड फाइव के बाद में नेक्स्ट कैंडल फॉर्म होती है जिसकी वॉल्यूम्स है जस्ट फिफ्टी। तो अब वॉल्यूम ब्रेकआउट का मतलब ये नहीं होगा कि प्राइस का हमारा हंड्रेड एंड फाइव के ऊपर जाना जरूरी नहीं, फिफ्टी से ऊपर होना चाहिए बस वो, तो ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। अब इसी चीज़ को यहाँ से कोरिलेट कीजिए कि फर्स्ट वाली कैंडल की वॉल्यूम्स कम है तो सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम ज़्यादा होनी चाहिए सिर्फ फर्स्ट वाली कैंडल से। हो सकता है सेकंड वाली कैंडल की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ना हो पाए तो हमें थर्ड वाली कैंडल की वॉल्यूम्स चाहिए। अब ये थर्ड वाली कैंडल की वॉल्यूम सेकंड वाली से ज़्यादा होनी चाहिए, फर्स्ट वाली से ऊपर अगर निकल जाता तो निकल जाए, लेकिन ये वॉल्यूम ब्रेकआउट तभी हो गया जब हमने लास्ट कैंडल से ज़्यादा के वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखे थर्ड वाली कैंडल। वापस आते हैं अपने स्ट्रक्चर पर, प्राइस का स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। एंड अभी वॉल्यूम्स, तो वॉल्यूम्स भी हम देखेंगे इन दोनों में से किसी भी एक कैंडल की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, ये पूरा अपना बन गया वॉल्यूम एंड प्राइस को लेकर के एक पूरा जोन बन गया, एक लेवल बन गया। एंड अब इस लेवल के अंदर हमारा एक पॉइंट ऑफ एक्शन, हमेशा याद रखना जो सेकंड कैंडल होगी हमारी, सेकंड वाली कैंडल, यही अपना पॉइंट ऑफ एक्शन बनता है। इसमें करना क्या होता है, हम लोग हाई और लो मार्क कर लेते। हाईज एंड लोज से करना क्या होगा, फर्स्ट वाली कैंडल अगर रेड है तो एक दो तीन यानी कि फोर्थ डे हम लोग बाई करते हैं हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन से। पॉइंट ऑफ एक्शन क्या है, सेकंड वाली कैंडल के हाईज एंड लोज हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन से। अगर फर्स्ट वाली कैंडल हमारी रेड है तो फोर्थ डे हम लोग बाई करेंगे। इसके जस्ट अपोजिट अगर फर्स्ट कैंडल हमारी ग्रीन है तो फोर्थ डे फिर हम लोग शॉर्ट करते हैं। जैसे प्राइस यहाँ पर आएगा हम लोग यहाँ से शॉर्ट करेंगे। यहाँ से इतना सिंपल सा मेथड है, इतना ही इस कोई कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, याद रखिएगा। तीन कैंडल हमें चाहिए इनसाइड बार, और ये फोर्थ कैंडल जिस दिन हम ट्रेड करते हैं उसको मिला करके हो जाती है फोर इनसाइड बार, और ये बहुत अच्छा काम करता है। अभी आपको इसका फिलहाल तो हीरो मोटो को आपको इसी मेथड से ट्रेड करना है। इसके अलावा भी अगर हो पाएगा तो दो तीन एग्जाम्पल हम आपको और दिखाएंगे ताकि कॉन्फिडेंस उससे बढ़े। अगर वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एंड चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज price action से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें कोशिश करते हैं हम कि काफ़ी अच्छे कॉन्सेप्ट्स हम आप लोगों के साथ शेयर करें। अच्छे कॉन्सेप्ट इन द सेंस कोई मैजिक नहीं, वो कॉन्सेप्ट्स जिससे ट्रेड्स बेहतर हों, कोई लार्जर देन लाइफ एक्सपेक्टेशंस लेकर के नहीं, जो रियलिटी है रियलिटी को समझो, मार्केट रियलिटी पर ही चलती है, उसको समझ के काम करो। हम लोग ऑप्शंस के आगे पीछे भागते हैं, लेकिन ऑप्शंस में कुछ नहीं होना है। कई लोग आते हैं हमारी बातों से इत्तेफाक भी नहीं रखते हैं, कईयों का कहना है कि नहीं ऑप्शन से तो पैसा बनता है, हम कहते हैं बनता है तो बनाइए, और कुछ दिन के बाद वही आते हैं सही कह रहे थे। कुछ, कुछ लोग हमारे शर्म के नहीं आते। Moral of the story, options को आपको करना है ना, अगर कोई कह रहा आपसे कि ऑप्शन बुरी चीज़ है तो मत मानो, करके देख लो। वो चीज़ जब रियलाइज़ होगी तो शायद उससे अच्छी तरह समझ में आ जाए। अभी हमारी कोई बहुत ज़्यादा एज नहीं हुई है, लेकिन जितनी एज इसमें हम समझ गए हैं कि किसी को अगर आप कोई बात समझाओगे ना वो समझ नहीं सकता जब तक वो खुद उस सिचुएशन से गुजर ना ले, वरना बहुत मुश्किल होता है अगर आप किसी को कोई भी बात समझाओ। सिर्फ यही नहीं, कोई भी लाइफ में भी अगर कोई भी बात आप किसी को समझाओ तो वो मानेगा ही नहीं, वो मान ही नहीं सकता। नेचर ही यही है इंसान का, वो जब तक खुद उस चीज़ को टैकल नहीं कर लेगा, खुद उसको नहीं झेल लेगा, खुद उससे परेशान नहीं होगा, तब तक नहीं समझ पाएगा। तो करो, ऑप्शंस करो और देखो कि उसमें क्या ऐसा है जिसकी वजह से मना करते हैं हम कि आप उसको मत ट्रेड करो। तब यहाँ पर आओ, इसको सीखो, समझो, ये ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। फोर्थ डे हमें सिर्फ ट्रेड करना है, हम फिर से बोल रहे हैं, फोर्थ डे हमें ट्रेड करना है। फर्स्ट कैंडल अगर ग्रीन होगी तो फोर्थ डे हम लोग शॉर्ट करेंगे, फर्स्ट कैंडल अगर हमारी रेड होगी तो फोर्थ डे हम लोग बाई करेंगे। क्लियर? अब चलते हैं हीरो मोटोकॉर्प के अंदर। अच्छा एक चीज़ और, जैसे, इसमें फर्स्ट कैंडल तो हमने ये मार्क कर ली, ये भी मार्क कर ली, सेकंड कैंडल भी हमने मार्क कर ली, एंड ये बन जाती है हमारी थर्ड कैंडल। तीनों कैंडल्स हमने मार्क कर ली। अच्छा, मार्किंग करने के बाद में काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है विच इज़ कॉल्ड रीडिंग्स। हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आप सेकंड कैंडल के हाइज और लो से ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, हमें रीडिंग्स भी करनी होंगी। जिस एरिया से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हैं, क्या प्राइस उस चार्ट को या चार्ट उस प्राइस को सपोर्ट कर रहा है नहीं कर रहा है। हमने तो मार्किंग कर ली, क्या वो चार्ट हमारी उस मार्किंग को एक्सेप्ट कर रहा है? क्योंकि बहुत से चार्ट एक्सेप्ट नहीं करते हैं, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे वो आपके अपोजिट डायरेक्शन में चले जाएंगे। कहने का मतलब कि जब आप मार्किंग करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाओ, तो उसकी एक बार रीडिंग्स ज़रूर कर लो। और रीडिंग्स कैसे होंगी अभी हम आपको बताते हैं। प्राइस देख रहे हैं आप, हमने कहा था कि ये गैप फिल कर देने के बाद में ये ऊपर की तरफ ही जाएगा। सो मूव्स हो रहे हैं। अब यहाँ पर देख लो, ये रेजिस्टेंस एरिया है जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो, ये ब्रेकआउट हो जाएगा ना तो ये जो पिन बार है इसका भी हाई टूट जाएगा, डे हाई तक इसको चांसेस हैं ये चला जाएगा डे हाई तक, हम वेट करेंगे फिलहाल। तो रिमूव कर देते हैं सारी मार्किंग्स। आप यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम लोग प्राइस को लेकर के चलेंगे। प्राइस में देखिए क्या हो रहा है, हमने हाई मार्क कर ली, हमने लो मार्क कर लिया, एक और दो, ये दो कैंडल्स बनी। अब आप वॉल्यूम्स कौन खोलो, यहाँ देखो ग्यारह तारीख की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, मतलब जो बड़ी कैंडल है एक्चुअली उसकी वॉल्यूम कम है और जो छोटी सी कैंडल है बिल्कुल एक चौथाई कैंडल है हमारी प्रीवियस कैंडल की, उसकी वॉल्यूम देखो प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा है, मतलब वॉल्यूम्स के तो ब्रेकआउट है। और यहाँ देखो तीसरी कैंडल बनी। अब हमने क्या किया, हमारे पास ये एक एरिया है एंड ये वाला एक पॉइंट, इस एक जगह से हमें अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करना, सिंपल। और हम आपको दिखाते हैं, हिंडाल्को है, मार्क कर लिया। अब देखिए वन एंड टू दोनों कैंडल्स हमने देख ली कि तीन कैंडल्स हमारी बनी है बेस कैंडल के अंदर। अब जो सेकंड वाली कैंडल उसका आप लो मार्क कर लो, ट्रेड यहीं से करना है, या तो लो या तो फिर हाई से हम करेंगे, करना बाई ही है क्योंकि इसमें भी देखो रेड कैंडल ही फॉर्म हुई है। अब आप लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओ, लोअर टाइम फ्रेम पर प्रॉपर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन लो एंड ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, बहुत अच्छा मूव मिलता है। एक एग्जांपल और देखिए, एल टी एफ का चार्ट है, हमने हाई मार्क किया, हमने लो मार्क किया, ये अपनी बेस कैंडल हो गई। सेकंड कैंडल कौन सी है, ये वाली। हमें बिल्कुल सेकंड वाली कैंडल के हाई से या फिर लो के पास से बाइंग करनी है। सारी चीज़ें छोड़ दो, सिर्फ आप हाई के पास से बाइंग के बाइंग के कंफर्मेशंस का आप वेट करोगे। लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, जैसे ही आपको इस एक जगह से बाइंग्स के कंफर्मेशंस मिले आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। इतने एग्जाम्पल अभी हमने आपको देखा है। अब वापस से हम चलते हैं अपने चार्ट के ऊपर, हीरो मोटोकॉर्प पर। अभी हमने आपसे क्या कहा कि अगर फर्स्ट वाली कैंडल हमारी रेड है तो फिर हम लोग फोर्थ डे बाई करेंगे, फर्स्ट हमारी कैंडल ग्रीन है तो फोर्थ डे हम लोग शॉर्ट करेंगे। लेकिन ये ट्रेड अपोजिट डायरेक्शन में भी किया जाता है। अगर फर्स्ट हमारी कैंडल रेड है तो फिर फोर्थ डे भी ये शॉर्ट होता है। फर्स्ट कैंडल अगर हमारी ग्रीन है तो फोर्थ डे भी ये बाई होगा। इनके मेथड्स दूसरे होंगे, कंफर्मेशंस लेने के तरीके दूसरे होते हैं, तो उन मेथड्स पर हम नहीं जाएंगे फिलहाल तो अभी। तो एक कॉन्सेप्ट आप बस याद रखना जो अभी हम आपको बता रहे हैं कि फर्स्ट रेड है तो आप फोर्थ डे बाई करोगे, फर्स्ट ग्रीन है तो फोर्थ डे आप शॉर्ट करोगे। आप दोनों साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करने बिल्कुल भी मत जाइएगा, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। कुछ चीज़ों के कंफर्मेशन हमें उसके अंदर और लेने होते हैं, सेक्टर्स को भी देखने होते हैं एंड प्रॉपर अपनी एनालिसिस करनी पड़ती है। क्लियर? तो ये तो एक कॉन्सेप्ट हुआ। अब हम लोग बढ़ते हैं रीडिंग्स की। प्राइस तो देखिए काफ़ी अच्छा मूव दिखा रहा है हम लोगों को। फाइव मिनट पर चलते हैं। ये देखिए हमने कहा था ना कि डे हाई ब्रेक होगा, अभी कोई एग्जिट वेग्जिट नहीं की, ट्रेड चल रहा है अपना, देखते हैं कहाँ तक जाएगा। <laughs> अब आते हैं हम लोग डे टाइम फ्रेम। अब डेली टाइम फ्रेम पर इसको एक एक करके पूरी कैंडल्स को हम रीड करेंगे। हमें इस एक जगह से बाई करना है। अब हम लोग डे टाइम फ्रेम पर अपने चार्ट को रीड करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, रीडिंग से हमें चाहिए क्या? प्राइस के हम पोजीशंस देखते हैं, इसका एक ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं डबल कंफर्मेशंस के लिए। मेरी मास्टर कैंडल कौन सी है? ये वाली। हमें ये देखना है कि प्राइस अपनी मास्टर कैंडल के पास से रिएक्ट कैसे कर रहा है। यहाँ पर एक लो लगा, इस लो के बाद में हुआ क्या?
प्राइस ने देखो हाइस नीचे की तरफ शिफ्ट हुए, हाइस नीचे की तरफ शिफ्ट हुए एंड लोज भी डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हुए, लोज भी डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हुए। उसके अगले दिन क्या हुआ, हाइस डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हुए एंड लोज में प्राइस ने अपनी मास्टर कैंडल का लो तक ब्रेक कर दिया। अब एक यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, जो कैंडल अपने मास्टर कैंडल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करके वापस से हमारी रेंज के अंदर आ गई, तो कुछ तो ऐसा होगा हमारी इस कैंडल के नीचे। इसका पता हम कैसे लगाएंगे? रिजेक्टेड कैंडल का लो मार्क कर लो आप, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप लो मार्क करो एंड इसका पास्ट डाटा रीड करो कि यहाँ से क्या हुआ है। क्या हमें दिख रहा है कि प्राइस बिल्कुल इसी जगह से सपोर्ट लेकर के अगेन एंड अगेन अपसाइड की तरफ गया है। यहाँ से वापस देखो प्राइस यहाँ पर आया, यहाँ पर एक स्विंग लो लगा देने के बाद में एक ये हाई लगता है ना, वापस से देखो स्विंग हाई लगा और ये हमारा लो लगा, लो तो सेम है, मतलब कि लो प्रोटेक्ट है, लोज प्रोटेक्ट हो रहे हैं ना डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। और वापस देखो प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। फिर से समझो इसको, बहुत माइन्यूट सी चीज़ें हैं, हो सकता है सर दर्द करने लगे या हो सकता है चुटकियों में समझ में आ जाए, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। आप देखो कि प्राइस ने एक स्विंग लो लगाया, एक हाई लगा दिया, है ना। वापस देखो यहाँ पर रिजेक्शन हुआ, इस एक कैंडल के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं ना, वापस देखो रिजेक्शन हुआ और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ। हमारी मास्टर कैंडल कौन सी है? ब्लैक वाली। प्राइस यहाँ से क्या कर रहा है, बार बार हमारे सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है ना। यहाँ देखो लोज नीचे की तरफ शिफ्ट हुए, लोज नीचे की तरफ शिफ्ट हुए, लोज सपोर्ट पर आ गए। अब यहाँ से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। और अब क्या हो रहा है, जहां अभी तक highs and lows down side की तरफ शिफ्ट हो रहे थे कॉन्टिन्यूसली, वैसे ही प्राइस ने जैसे सपोर्ट लिया, सपोर्ट पर आया, क्या हुआ, हाई ब्रेक हो गया, है ना, लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गया। अगेन देखो हाई ब्रेक हुआ। अब ये देखो लोज हमारे ऊपर की तरफ चढ़ते चले जा रहे हैं, है ना। फिर से देखिए ये कैंडल हमारी, हमने इसका लो मार्क कर लिया। अब जब तक प्राइस अपने सपोर्ट पर नहीं आया, इसने क्या किया है, सिंपली अपने लो को ब्रेक किया है, हाइस को नीचे की तरफ शिफ्ट कर दिया, प्राइस अपने सपोर्ट पर आ गया, प्रीवियस सपोर्ट पर, यहां से फिर ये ऊपर की तरफ चला गया। अब अगर वापस से प्राइस को नीचे की तरफ गिरना तो फिर ये गिर जाए ना, हमारी मास्टर कैंडल के लो से सपोर्ट क्यों ले रहा है बार बार? अब अगर सपोर्ट ले रहा है तो यहाँ पर रेजिस्टेंस भी तो ब्रेक हो रहे हैं, मतलब हाइज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, हाइज हमारे अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, लोज भी अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। यहाँ देखो एक दो तीन, फिर देखो लो अप साइड की तरफ शिफ्ट, मतलब कि क्या इस कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में कोई बुलिशनेस हमें दिखाई पड़ रही है? हाँ, बहुत आसानी से हम देख पा रहे हैं। अब इसी के अंदर अब एक काम और कर दो, वॉल्यूम्स को ऐड कर लो। प्राइस बेशक नीचे आ रहा है मेरा, बट वॉल्यूम्स क्या कर रहे हैं, वॉल्यूम्स भी तो नीचे आ रही है, है ना। और वापस से देखो इस कैंडल के बन जाने के बाद से फिर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने शुरू। प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, वॉल्यूम्स नीचे आ रही है। प्राइस हमारा एक सपोर्ट से सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ आया, इसने अपने हाइस को ब्रेक करना शुरू किया, लोस को अप साइड की तरफ शिफ्ट करना शुरू कर दिया और हाइस को ऊपर की तरफ ब्रेक करना शुरू कर दिया विथ वॉल्यूम। इससे ज़्यादा क्या कंफर्मेशन चाहिए आपको कि कोई प्राइस आपका स्ट्रांग है या वीक है?
तो ये तो रीडिंग्स हो गई। अब इसके बाद में हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस क्या कर रहा है। अब गोल्डन बार के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, यहाँ पर देखो ये रेड कैंडल बनी है, आज हमारी ग्रीन कैंडल, ये होगी जगह जहाँ से हम लोगों को अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। बहुत सिंपल से मेथड्स होते हैं। देखो price action में ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं कि अगर आप प्रैक्टिस करने बैठोगे तो आपको बहुत आसानी से सारी चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। एक रिलीफ मिलेगा, जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो रिलीफ मिलेगा। ऐसा नहीं कि दो या तीन कैंडल फटाफट आई और आप लेकर के निकल गए, बीस रुपये का प्रीमियम सौ रुपये हो गया, बीस रुपये का प्रीमियम एक हज़ार हो गया, अरे वो हो गया, वो हो गया, वो थोड़ी ही देर में सौ रुपये होता, थोड़ी देर में सौ रुपये का प्रीमियम, फिर कभी कभी दस रुपये भी नहीं बस। और आप इसी लालच में बैठे रहोगे, नहीं अभी देखना ये मल्टी बैगर बन जाएगा, ये जो ऑप्शन है मेरा, इस चक्कर में न जाने कितने बर्बाद हो गए। वो कोई प्रोफेशनलिज्म थोड़ी ना, आप एक अंदाजे में बैठे हुए हो बस कि अभी एक स्पाइक आ जाएगी, मज़ा आ जाएगा। जब आप प्राइस को इस तरह से रीड करते हो तो कोई लार्जर देन लाइफ एक्सपेक्टेशंस नहीं, सिंपली हम लोग रीड कर रहे हैं, कैंडल्स को कैंडल्स के साथ जोड़ रहे हैं, वॉल्यूम्स को पढ़ रहे हैं, अपने लेवल्स आइडेंटिफाई कर रहे हैं, एंट्रीज के कंफर्मेशंस ले लिए, स्टॉप लॉस को हमें सिर्फ प्रोटेक्ट करना है, अपने स्टॉप लॉस को, टारगेट्स को जो देना है दे, हम एक सेट करके रखेंगे target, but main point target, target पर प्रॉफिट बुकिंग का है ही नहीं। जो हमने स्टॉप लॉस लगाया बस वो स्टॉप लॉस मेरा सेफ रहे। अब यकीन मानो अगर स्टॉप लॉस अपना बचा लेंगे ना तो प्रॉफिट लेके जाओगे, नहीं ज़्यादा ले जाओगे कम ले जाओगे, लेकिन प्रॉफिट लेके जाओगे। बस स्टॉप लॉस सेफ रखो, बहुत है इतना। और फिर से एक बात हम रिपीट कर रहे हैं, फर्स्ट कैंडल ग्रीन है, फोर्थ डे बाई हो रहा है, लेकिन फोर्थ डे शॉर्ट भी होता है। ये चीज़ अभी हमने आपसे कही ना कि अगर रेड कैंडल बनी तो अगले दिन, अ, फोर्थ डे हम शॉर्ट भी करेंगे, शॉर्ट करने मत बैठ जाना। ये थोड़ा सा, अ, ट्रेंड के अगेंस्ट में जाकर के हमें काम करना होता है, उसके ऊपर फोकस मत करना, बिल्कुल भी उसको वो मत करना। आपको कई सारे चार्ट्स ऐसे दिखेंगे कि अगले दिन मार्केट गिर गई, रेड कैंडल बनी है और फोर्थ डे मार्केट गिर गई, ग्रीन कैंडल बनी और फोर्थ डे मार्केट, अ, अपसाइड की तरफ चली गई। टेक्निक्स हैं ट्रेड करने की। तो पहले अभी हमने जितना बताया उसके ऊपर फोकस करो, उसकी प्रैक्टिस करो, फिर किसी दिन हम और इसका एडवांस मेथड आपको बताएंगे तो पूरी तरह से आपको क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम, अ, इलेवन जुलाई की कैंडल के हाई को हम मार्क कर लें, अब हमें यहाँ पर चाहिए हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशन, तो हम आ जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर, फाइव मिनट पर। अब देखो क्या है, हमें क्या चाहिए, डे टाइम फ्रेम पर प्राइस अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है और लोअर टाइम फ्रेम पर क्या कर रहा है, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट में मिल रहे हैं। ये बनी ना मदर कैंडल बिल्कुल लो पर, और ये हमारा सपोर्ट एरिया है, मेरा स्टॉप लॉस एंट्री। इसके अंदर जो हमारा अपना टारगेट है, एक्चुअली हम ले करके तो चलेंगे 640 का, लेकिन देखते हैं अगर ये 643 या 44, क्योंकि 45 तो लास्ट है बस, 45 पर तो किसी भी कीमत पे हम निकल जाएंगे। डे हाई ब्रेक हो जाने के बाद में, क्योंकि डे हाई जो इसका था वो 20 पर था, तो थोड़ा बहुत भी अगर ये चला ना 0.50% तो मिनिमम इसका रहेगा कि 0.50% इतना होना चाहिए, तो इसीलिए 4645 के आसपास हम निकल जाएंगे। कुछ अगर क्वेश्चन रहता है या कहीं पर लगे कि नहीं ये कंफ्यूजिंग है तो कमेंट कर दो, उसका रिप्लाई मिलेगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। शॉर्ट वीडियोस लगातार हम अपलोड करते रहते हैं, लगातार। जो भी ट्रेड हमने किया शेयर कर दिया, जो भी ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया उसके प्रॉपर एनालिसिस क्या रही है, प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, ट्रेड किया, ट्रेड नहीं किया, क्यों नहीं किया, अगर कोई ट्रेड किया तो उसके पीछे का क्या रीज़न था, नहीं किया तो उसके पीछे का क्या रीज़न था, ये लगातार हम अपडेट करते रहते हैं। तो आप उसको देखो।
है ना। इससे ट्रेड्स बेहतर होंगे तुम्हारे। चलिए ये बातें तो हुई ट्रेड्स की। एंड शुरुआत के मिनट्स में जो भी टॉपिक्स हमने आपसे कहे थे, आई होप कि वो सारे के टॉपिक आज के वीडियो में हमने कवर किए होंगे। लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको कि हम पब्लिक प्लेटफॉर्म पर शेयर नहीं कर सकते। फ़िलहाल अभी का अपना ये ट्रेड चल रहा है एंड अभी हम जस्ट वेट कर रहे हैं। प्राइस अभी जैसे हमने आपसे कहा था कि 45 के आसपास हम एग्जिट करेंगे, लेकिन प्राइस यहाँ से अगर हमें सपोर्ट ब्रेक करता हूँ दिखाई भी पड़ेगा ना, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट है। अगर यहाँ से गिरता तो फिर हम निकलेंगे। अभी का जो प्रॉफिट एक सफिशिएंट, एक डिसेंट सा प्रॉफिट है, 3000 का रिस्क है एंड 3000 के रिस्क से अभी का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 19,300 के आसपास का अपना प्रॉफिट चल रहा है, विच इज़ इनफ। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ऑप्शन से ही पैसा बना पाओगे। एक सही एनालिसिस के साथ में काम करो, प्रॉपर कन्फर्मेशन लो, एक प्रोफेशनलिज्म के साथ में काम करो, आप कम कैपिटल के साथ में ही इक्विटी से बहुत अच्छा पैसा बना लोगे। यहाँ जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करके बैठोगे ना तो एक सस्टेनेबिलिटी होगी, रिलैक्सेशन महसूस होगा कि आपने अगर एक बार ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया तो या तो स्टॉप लॉस चाहिए या तो फिर टारगेट चाहिए, बीच में निकलेंगे नहीं। ऑर्डर बुक हम आपको दिखाते हैं। मॉर्निंग में देखो, अभी तो फिलहाल कोई सेलिंग का ऑर्डर में नहीं लगा है अपना, अभी हम सेल करे, करेंगे नहीं, वेट करेंगे। प्राइस अगर अपना कोई सपोर्ट पे करेगा तो ही हम शॉर्ट एग्जिट करेंगे, अदरवाइज अभी हम नहीं निकलेंगे, वेट करेंगे। मॉर्निंग में देखिए 10:22 पर हमने अपनी एंट्री ली थी और 10 मिनट के बाद स्टॉप लॉस लगा दिया था। अब एंट्री ले लेने के बाद में प्रॉपर हम अपने स्टॉप लॉस का वेट करेंगे या तो फिर टारगेट का वेट करेंगे। अब यही काम आप जाओ करने के लिए ऑप्शंस में नहीं रहेगा इतना, आप जल्दी से जल्दी वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करोगे। प्रोफेशनलिज्म तो गया एक किनारे, आप तो उससे कोसों दूर होते हो। ट्रेड करके अब आपका ये रहता है कि बस जल्दी से जल्दी हम कुछ ना कुछ प्रॉफिट लेकर के यहाँ से बाहर निकल जाएं। आप कर लो, आप 4 दिन 5 दिन अच्छे से प्रॉफिट बना लोगे, लेकिन वीक के लास्ट में फिर जितना भी प्रॉफिट बनाया ना सारा का सारा प्रॉफिट चला जाएगा, है ना। तो कोशिश करो दिन का कुछ पैसा मार्केट से घर लेकर के जाओ। कितना चाहिए, 2000, 3000, 4000, बहुत आराम से बनेगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। ट्रेड एग्जीक्यूट करो, वेट करो, या तो टारगेट का वेट करो या स्टॉप लॉस का वेट करो। इस तरह से प्रैक्टिस करो, कुछ पैसा डेली मार्केट से घर लेकर के जाओ, इससे एक हैबिट बनेगी, रीडिंग के ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा ना, इससे ट्रेड्स तुम्हारे और बेहतर होंगे। सो, आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं, काफ़ी ज़्यादा समय हो गया है। सो, अब इसको और ज़्यादा हम बढ़ाएंगे नहीं। ये ट्रेड हमारा चल रहा है, जब हम यहाँ से देखेंगे कि नहीं अभी नीचे की तरफ जाने लगेगा तो फिर हम एग्जिट कर देंगे। So thanks, good bye and I hope कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। So thanks and we will meet again.